प्रवासी मजदूरों को बस मुहया कराये जाने के मुद्धे पर कॉंग्रेस और उत्रप्रदेश की योगी सरकार आमने सामने हैं। इस बीज कॉंग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने प्रेस कॉंफरेंस कर योगी सरकार पर कई आरोप लगाये हैं। उन्होंने बसों को लेकर हुए पत्राचार की जानकारी दी साथ ही कहा कि बीजेपी के जंडे लगाने हो तो लगा ले लेकिन हमारी बसों को चलने दे। इससे 92,000 लोगों की मदद होगी। हमारी बसे अभी भी खड़ी हैं लेकिन योगी सरकार अनुमती नहीं दे रही है। प्रियंका गांधी ने बताया कि हमने अब तक 67,000,000 लोगों की मदद की है। उन्होंने कहा कि यह कठिन समा है, सभी राजनितिक दल लोगों की मदद में शामिल हो। उत्तरप्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी मदद के लिए आगे आई है, हर जिले में हमने वलेंटियर्स तैनाथ किये हैं, हाईवे पर टास्क फॉर्स बनाये हैं, ताकि यह लोग जरुतमंदों की मदद करें और उन्हें खाना पिना उपलब्द करवाएं। आपको इस्तिमाल करनी है, तो इस्तिमाल करिए, हमें अनुमति दीजिए, आपको भाजपा के जंडे लगाने हैं, अपने भाजपा के स्टिकर लगाने हैं, तो बेशक लगाईए, बेशक लगाईए, आपको अगर कहना है कि आपने उपलब्द कराई हैं, तब भी कराईए लेकिन इन बसों को चलने दे, क्योंकि जब तक हम इस राजनीतिक उल्जन में पड़े रहे हैं, जब तक आप अजीब अजीब से बयान दे रहे हैं, और तमाम इशूद उठा रहे हैं, तब तक हम कम से कम 92,000 लोगों को घर पहुंचा सकते थे, और वही 92,000 लोग आज धूप में चल रहे हैं, उनके साम तमाम मुसीबतों को जहलते हुए चल रहे हैं, तो मैं सिर्फ मुख्यमंत्री जी से यह आधरे करना चाहती हूं, हमारी बसे वहां पे चार बजे तक खड़ी हैं, आपको इस्तिमाल करनी हैं, तो आप हमें परमिट दीजिए, अनुमती दीजिए कि हम उनका सच जालन कर सके, अगर आपको नहीं इस्तिमाल करनी हैं, तो भी कोई बात नहीं, हम उनको वापिस भेज देंगे, हमने तीन दिन पहले भी वापिस भेज लिया था 500 बसों, हम वापिस भेज देंगे, जिस तरह से हम लोगों की मदद कर रहे हैं, जिस तरह से हमा प्रवासी भाई बेहनों के और लॉकडाउन और महामारी से जो पीरित लोग हैं उनकी मदद कर रहे हैं उस तरह से हम करते रहेंगे हमें कोई परवा नहीं है कि आपकी बसे हैं या हमारी बसे हम सिरफ एक सेवा भाव से